नमस्ते दोस्तों, स्वागे ते आपका मेरे चैनल पर और सबसे पहले मैं बता दू, 11 तारिक जो है फ्री सबकॉंशा सीलिंग है, रजिस्ट्रेशन फीस सिर्फ धाई सो रुपे है, क्योंकि फ्री होंगे तो बहुत लोग परिशान करने आ जाएंगे, इसलिए धाई सो रुपे रजिस्ट्रेशन फीस रखी है, तो रात को 10 पजे प्रोग्राम स्टार्ट होगा, 11 तारिक से लेकर 20 तारिक तक ये प्रोग्राम होगा, वाटस अप ग्रूप में आपको अड़ कर दिया जाएगा, वहाँ आपको गूगल लिंक भेजी जाएगी जिसको 9 बज़े आपको जोइन करना है और ये बहुत ही मस्ट प्रोग्राम होने वाला है तो बिलकुल जोइन कीजिए इसको और फाइदा लीजिए लाइव हिलिंग का और बाकी सारे जो है लाइव सवन चक्रा के जो वीडियोज है मैंने डाल दिये है सबकॉंशस हेलिंग उससे आपको बहुत फाइदा होगा पास लाइफ रिगरेशन के वीडियो वी फ्री में डाले है उसका जरूर फाइदा लीजिए अगर आप रेकी सीखना चाते है क्रिस्टल रेकी सीखना चाते है प्रानी खीलिंग सिर्फ 1100 में कैई सारे कोर्से से जैसे टैरो के कोर्सेस 1100 में है और ओरोस्कोप के 1100 में है और आकाश्य Tek Forum के तीनो लेवल सिर्फ 1100 रूपे में है आप अटेंट कर सकते है अगर आप कोई भी crystal activate करके खरीदना चाहते है तो भी मेरे पास available है activate crystal जो होते हैं उसको program करना पड़ता है तब ही वो काम कर सकते हैं crystal रेकी से आप सीख सकते हैं कि crystal को कैसे programming कर सकते हैं तो आईए आज की information बताती हूँ कि क्यों divine feminine की life में इतना over struggle होता है sometimes awakening के बाद भी वो कई सारी phases में जो है बिलकुल over struggle को experience करती है मैं अपना एक dream बताती हूँ दोस्तो उस dream में मैंने देखा कि मैं मंदिर में हूँ और वो ज़्यादातर मुझे लग रहा है कि वो हनुमान जी का मंदिर होगा तो मैंने देखा कि बहुत अच्छा मंदिर है मैं उस मंदिर में हूँ और हमारे महराष्ट में जो है दो महालक्ष्मियों को खड़ा किया जाता है तीन दिन उसका दो दिन उसका पूजन किया जाता है तो महालक्षमी पूजन उस टाइम हम बोलते हैं उसको कहा जाता है कि ये भगवान बाला जी की पत्मिया है दो तो उनका वहाँ पे पूजन किया जाता है तो मैंने देखा कि भई उस मंदिर में दो महालक्षमी की दो मुर्तिया मुझे दिख रही है और जैसे मतलब भगवान ने जैसे ब्लेसिंग्स दी है कि तुम्हारे पास मतलब लक्षमी रहेगी तुमको कभी लक्षमी की कमी नहीं पड़ेगी और उसके बार मैं देख रही हूँ कि मैं घर पे आई हूँ और हमारी जो पहले मुखुट थे महालक्षमी की जो होते हैं मिट्टी के बने हुए थे और कुछ लोग मिट्टी के बनाते हैं कुछ लोग धातू के बनाते हैं तो हमारे मिट्टी वाले थे जो मट्के बनाया जाते हैं उस टाइप के तो उसके उपे जो है मेरे बुवा ने पैंट किया था वो काफी उग्र तरीके से मतलब जैसे बड़ी बड़ी आँखे कड़क लक्षमी बोल सकते हैं उसको उस टाइप से वो पेंटिंग थी बाद में जब वो पुराने होके उसका विसरजन कर दिया गया और नए मुखुट ले आए गए जो कि बड़े सॉफ्ट चेहरे थे उसके जैसे मेरी मा थी उनका नीचर बड़ाई सालेंट था जब भी मैं मामा के यहापे जाती हूँ तो मुझे मामा बोलते हैं कि तिरी मा तो इतनी सालेंट बिलकुल गाएं की तरह थी तो इतने बड़ बड़ करने वाली कैसे पैदा होगी तो मैं उनको बोलती हूँ कि मैं आपने बुआ आगे उपर गई हूँ तो बिलकुल वो सॉफ्ट चेहरे जो है अभी मैं माहलक्ष्मियों के देखती हूँ हमारे गर में जो है और पहले वाले जो थे हमारे बच्पन में वो काफी उग्र दिखाई देते थे और अब मैं देखती हूँ कि सपनी में मंदिर में जाके आई हूँ और घर में देखती हूँ कि एक ही महालक्षमी के जो है दो चहरे मुझे दिखाई दे रहे हैं मतलब दो महालक्षमिया खड़ी है लेकिन उनके दो दो चहरे है एक में से जो है उग्र रूप दिखाई दे रहा है और दूसरे में सालेंट दिखाई दे रहा है तो दोस्तों क्या होता है कि लक्षमी की बहन जो थी अलक्षमी जिसे कहा जाता है अलक्षमी जहां पर जाती है वहां पर मतलब हर चीज की कमी होती है अलक्षमी जो है उसका नेचर भी ऐसा होता है कि वो सिर्फ लक्षमी को पाना चाहती है लक्षमी की कॉपी करना चाहती है, खुद को लक्षमी बताना चाहती है, बट लक्षमी वाला कोई भी गुन उसके अंदर नहीं है, ना वो गिवर नेचर की होती है, तो यहां पर बात चल रही है डिवान फेमिनाइन की और डेवल फेमिनाइन की, होता क्या है दोस्तों कि जि दिवान फेमिनन को कभी भी वो जो है माँ का प्यार नहीं मिलने देती और उनके घर में कितनी भी फैसिलिटीज हो उसका एक अंच भी जो है दिवान फेमिनन के हाथों में वो नहीं आने देती मतलब दुनिया का वो भला करेगी लेकिन डिवान फेमिनान का इतना बुरा करेगी कि कोई सपने में भी नहीं सोच सकता कि इतना नुफसान भी कोई इतनी जलन भी रख सकता है तो ब्लैक मैजिक करेगी या कुछ भी करेगी पर डिवान फेमिनान की मदर जो होती है उनको माँ से प्यार तो नहीं मिलता जैसे रेगिस्तान में कोई जी रहा है, वहां पानी का एक बूंद भी ना मिले, उस तरह जीवन हो जाता है. कि उनको कहीं से भी प्यार नहीं मिलता. कोई अगर उससे दोस्ती भी करना चाहे तो ये जो डविल फेमिनान होती है उसके आसपास किसी को भी भटकने तक नहीं देगी उसको मतलब उसके हर एक खुशी वो चीनेगी उसको हर वो दुख वो देगी हर वो खुशी वो चीन लेगी तो इस तरह से वो एक्टिव रहती है हर वक्त कि किस तरह से जो है डवन फेमिनान की सारी खुशिया छीन ली जाए तो मैंने उस ड्रीम में देखा कि लक्ष्मी और अलक्ष्मी एक ही लक्ष्मी की मूरत मतलब दो लक्ष्मियों की मूरत रखी हुई है दोनों के दो दो चेहरे हैं मतलब जैसे नॉर्मली लक्ष्मी का एक ही चेहरा होता है पर एक जो है बड़ी ही उग्र तरीके से देख रहा है और दूसरा जो है साफ्ट है और इस तरह दिखाया जा रहा है कि तुम्हारे घर में लक्षमी के दो रूप है लक्षमी और अलक्षमी जिसके वज़े से तुमको ओवर स्ट्रगल करनी को मिल रहा है तो मैंने उसमें देखा कि मैं इतना भाग रही हूँ, इतना भाग रही हूँ रेकी सिखानी के लिए मैं कहीर से रेकी सीख के आई हूँ और जैसे मेरे ग्यान की गठडी जो है रस्ते पे मैं रख रही हूँ, मैं बोज नहीं उठा पा रही हूँ और जो मैं थोड़ी देर के लिए वहाँ रखती हूँ, फिर से उसको लेनी के लिए जाती हूँ मतलब ने उस टैम पे मैं देख रही थी कि मैं ओवर स्ट्रगल कर रही हूँ, इतना स्ट्रगल कर रही हूँ कि मैं टैरो भी सिखा रही हूँ, मैं रेकी भी सिखा रही हूँ, मैं होरोस्कोप भी सिखा रही हूँ मुझे तो ऐसा हुआ कि मेरे टैरो में बहुत कम स्टुडेंट थे फिर भी मैंने सोचा कि इनको अटेंट करना है तो इस तरह से एक भी स्टुडेंट कहीं से मुझे मिल जाए मैं उनको अटेंट कर रही हूँ भले थोड़ा सा आगे पीछे हो जाए लेकिन मैं उनको जो है अच्छे से अटेंट करनी की कोशिश करती हूँ तो मतलब इतना स्टुडल इतना स्टुडल कि कहीं से कोई हैल्प नहीं जैसे मैं लोग पर बाई लगाई हो तो बरतन मारने को दो दिन में चली जाएगी मुझे एहसास हुआ कि जो मैंने खाना पकानी के लिए लेडी लगाई थी तो अपने हाथों जैसा खाना बिल्कुल भी बनाया नहीं जा सकता और मुझे लगा कि आगे जाके तो मैं बुड़ी हो जाऊंगी मुझे किसी और के हाथ का इक खाना पड़ेगा लेकिन अभी से अगर मैं ऐसा खाना खाऊंगी तो मतलब ऐसा खाना कोई कैसे खा सकता है तो मुझे एहसास हुआ कि भगवान ने जो हाथ दिये है उसका यूज़ करना चाहिए और शुगर थोड़ी डिटेक्ट हुई है तो कहीं न कहीं भगवान ने मुझे बिल्कुल लाइन पर लगाया है कि मैं बिल्कुल चावल ही चावल खाये जा रही थी तो अब खुद के लिए रोटिया बनाओ और जब खाना पकाने वाली की रोटिया मैंने खाई तो मुझे वो हज़न नहीं हुई तो मुझे समझ में आया कि मैं कितनी सुन्दर रोटिया बनाती हूं और मुझे बनाना चाहिए खुद के लिए, खुद को पैंपर करना चाहिए, खिलाना चाहिए जो मैं वॉकिंग नहीं कर रहे थी, प्राणायाम नहीं कर रहे थी तो एक-क मारा है नेचर नी, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये शुगर नहीं है, ये वरदान है मेरे लिए अब मैं एक्टिव हो गई हूँ, मैं रोटिया बना रहे हूँ, मैं प्राणायाम कर रहे हूँ, मैं वॉकिंग कर रहे हूँ कहीं ने कहीं मुझे जो मैं नहीं कर पा रही थी seriousness नहीं था वो मुझे seriousness शुगर ने दिलाया है जो diabetes detect हुई है और कहीं नए कहीं एक नया soul purpose भी दिया है कि मैं अब diabetes पे भी subconscious healing लोगों की करना चाहूंगे तो जो blessings मेरे भी काम आ जाए तो इस तरह से मैंने देखा कि मैं इतना struggle कर रही हूँ इतना struggle कर रही हूँ और मैं भाग रही हूँ बस भाग रही हूँ कि कैसे भी हो मेरा money blockage feel होना चाहिए इसलिए मैं इतना भाग रही हूँ इतना भाग रही हूँ ऐसा मैंने dream में देखा और मैंने देखा कि भागते भागते मैं ट्रेन की नीचे आ गई और मैंने अब सोचा कि मेरे जो पाउं है राइट पैर उसके उपर से अब ट्रेन जाने वाली है और वो ट्रेन चली भी जाती है पर आश्चरे की बाद है कि मेरे उपर से ट्रेन चली गई और फिर भी मेरा पैर कटा नहीं तो कहीं न कहीं लक्षमी की ब्लेसिंग्स है कि ये अलक्षमी जो है अलक्षमी की ओर्जा जो है वाइब्रेशन जो है ये आपका पूरा गुडलक छीनना जाती है क्योंकि जहां पर आप देखोगे कि जहां पर डिवन फेमिनाइन होती है उसी घर में किसी ने किसी रूप में डेवल फेमिनाइन आ जाती है ताकि वो उसकी एनरजी को सक कर सके वो एक एनरजी वैंपार होती है वो हर तरह से डिवन फेमिनाइन को मतलब डिवन फेमिनाइन उसके सामने आते ही पागल हो सकती है उनका मानसिक संतुलन बिगड सकता है और उनका बच्पन ऐसे ही रहता है कि जैसे मानसिक संतुलन बिगडा हो किसी का क्योंकि वो इस तरह से वो ट्रिगर करती है इस तरह से आप देखोगे कि आप उसके सामने उनकी नजर में नजर आप मिलाओगे तुरंट आप physically, mentally हर लेवल पर weak हो जाओगे Even Divine Feminine के फादर को भी ये लेडी जो है बहुत गंदे तरीके से परिशान करती है जिनकी वज़े से हो सकता है Divine Feminine के फादर ड्रिंक करने लग जाए या वो सारा गुसा जो है अब देखोगे ऐसे फादर जो है बड़े ही dedicated रहेंगे अपनी वाइक के लिए बट unconditional love उनको कहीं से भी नहीं मिलेगा उनका मतलब पूरा पैसा सक कर लिया जाएगा पूरी तरीके से जो है अपने मैके वालों के लिए एक तरह से कह सकते है कि पूरा मैका इनके उपर जीएगा इनको मतलब खून चूसता है न मच्छर जैसे चूसता है उस तरह से पूरी तरह से कैसे डवान फेमिनान के फादर को ये सक कर लेती है उनका पैसा, उनके शारिरिक श्रमता मानसिक श्रमता और ऐसे इनसान को पागल बनाके छोड़ देती है, ताकि वो ट्रिंक करे, गुसा करे और सारा गुसा, घर तरह से समझाएगी किस तरह से ये अशुब है, घर के सारे सदस्यों के मन में ये जहर भरेगी, रिष्टेदारों के मन में जहर भरेगी, रिलिटिव के मन में जहर भरेगी, पड़ोसियों के मन में जहर भरेगी, इवन डवन फेमिनन के अगर कोई फ्रेंड्स हो तो उन्हें भी ये फोन करेगी, कॉन्टैक करेगी और उनके मैं में ऐसा जहर भरेगी उनके सबकॉंशिस में सबके सबकॉंशिस में ये मतलब सबके पास दिमाग होता है लेकिन ये जब बोलती है तो सबके सबकॉंशिस में इस तरह से वो बात बैठ जाती है कि लोग अपना दिमाग यूज करना बंद कर देते है सबकॉंशिस माइंड को ये बिल्कुल कॉर्ट डालके इस तरह से एनरजी खीच लेती है कि सामने वाला बिल्कुल लो एनरजी में आ जाता है और इनकी बात मानने लग जाता है एक तरह से ये हॉंट पैदा करती है कि मेरी बात सबने माननी ही चाहिए और यह ऐसा बिहेव करेगी कि यह साक्षात मा लक्षमी का रूप है जब कि आप देखोगे कि इनके मैके में जो है लोग जो है खानी के लिए तरस जाएंगे वहाँ पे बिमारिया होंगी वहाँ पे शादिया तूटेंगी वहाँ पे मतलब बुरे से बुरी चीज वहाँ पे आंसिस्टर दोश तो इतने भेंकर होंगे कि मतलब जिस घर में ये पैदा होगी उस घर में दोश ही दोश होंगे उस घर में कभी लक्षमी नहीं होगी उस घर में किसी के शादिया नहीं होगी हो गई तो वो टिकेगी नहीं अकाल मृत्यों की संभावना उस घर में हमेशा रहेगी मतलब कोई ने कोई अचानक से मर जाएगा मतलब बुरी से बुरी चीजे की लोग जो है खाने के दाने के लिए तक तरस जाए इस तरह से जहां ही जन लेती है अलक्षमी के है बहां पर ये साइन मिलते है तो जब डिवान फेमिनन ग्रोथ करने लग जाती है अपना इनर वर करने लग जाती है वो देखती है कि वो इतने एडवांस तरीके से काम कर रही है वो अपनी जी जान लगा रही है मैंने देखा कि में झरीम में इतना भाग रही हूं इतने कश्ट कर रही हूं अतना मेहनत कर रही हूं लेकिन मुझे result उतने नहीं मिल रहा है जतने मिलने चाहिए भगवान ने तो पूरी blessings दे रखी है मैंने देखा कि भगवान के मंदिर में तो महालक्ष्मिया है और वो मुझे blessings दे रही है तो मेरे पास तो लक्ष्मी है तो ऐसा क्या हो रहा है कि जिसके वज़े से संपूर्ण abundance नहीं मिल रही है तो घर में जो अलक्ष्मी का बास होता है जिसकी वज़े से हर बुरी चीज उस घर में होने लगती है फिर वो ब्लैक मैजिक कही है रिलेटिवस के मन में निगेटिविटी पैदा करने हर एक इनसान इविन आप देखोगे कि इड़ान फर्मिनेंस की जो शादी शुदा बहने होगी उनके ससुराल में भी इस तरह से उनको brainwash किया जाएगा इस तरह से उनके mind में card डाली जाएगी और उनको बताया जाएगा कि ये जो है बड़ा अशुब है ये किसी का अच्छा नहीं देख सकती ये black magic करती है उल्टे आरोपो कि divine feminine की जो spiritual powers है उनको हमेशा गलट ठहरानी की कोशिश की जाती है मान लोगों रेकी सिखती है क्योंकि वो divine feminine का soul purpose ही होता है twin flames का कि आम लोगों को किस तरह से कुणली awakening करनी चाहिए इसके लिए प्रत्साहन दिया जाए अपनी energy को उपर उठानी के लिए प्रत्साहन दिया जाए divine feminine हर उस depression वाले इंसान के पास पहुँचती है divine feminine हर उस रोगी के पास पहुँचती है हर किसी का भला करना चाहती है लेकिन फिर भी सब कुछ जानते हुए सब कुछ समझते हुए भी जो relative connect हो जाते है बहनों के शादी हो गए उनके ससुराल वाले है उनके मन में भी इस तरह से जहर भर दिया जाए कि वो मजबूर हो जाए black magic करने के लिए divine feminine के और वो इस तरह से control उनका दोश नहीं होता उस तरह से control में आ जाते है divine feminine के उपर मानलो उसको ऐसे समझेंगी कोई बला है कोई आपदा है कोई संकट है कोई भूकंप है कोई बिजली है ये सबसे बुरी चीज है पता नहीं कितनी साधनाएं इसको है शायद इसको कोई acute science पता है शायद ये कोई बुरी चीज है तो इस तरह से उसकी spiritual power को जब की जब भी अपनी बहनों पे भाईयों पे सबसे बड़ा संकट आता है divine feminine सामने जाती है उनको उस संकट से बाहर निकालती है मुझे याद है जब मेरे घर में कोरोना हुआता है सबको divine feminine ये नहीं सोचती कि मेरे साथ लोगों ने क्या किया है वो सिर्फ healer है वो सिर्फ समझती है कि बीमार इंसान को बीमारी से बाहर निकालना है वो नहीं उस समय वो दुश्मनी नहीं निकालती है मतलब सबसे बुरे समय में divine feminine सबसे अच्छा बरताव करेगी मान लिजी अपनी बैन बीमारे फिर सोते ली हो अपनी हो वो नहीं देखेगी सबसे पहले वो भाग के जाएगे और जैसे ही वो कदम रखेगी वो बीमार इंसान जो है तुरंत ठीक हो जाएगा रोने वाले बच्चे तुरंत शान हो जाएगे लोग मौत के मुँसे बाहर आ जाएगे लेकिन वो कभी भी डिवान फेमिनाइन को अच्छा नहीं कहेंगे तो उसका कारण ये है कि जो निगेटिव एनरजी होती है अब इसे डेवल फेमिनाइन कहे अब इसे अलक्षमी कहे या इसे जो भी कहे ये ग्रोथ होनी ही नहीं देती मान लीजे कोरोना वाइरस फैल रखा है हम कितनी टैबलेट्स दे रहे हैं हम सब कुछ कर रहे हैं लेकिन जो निगेटिव एनरजी के मतलब जहां पे हो आप देखोगे वहां पे जो है ये फट से रिजल्ट नहीं मिलेंगे हीलिंग फास्ट नहीं होंगी वहीं अच्छी प्लेस अच्छी जगा अच्छे लोग होंगे तो ना दुरुस्त होने वाले रोग भी दुरुस्त हो जाते हैं जो अलक्षमी होती हैं हर तरह से डवान फेमिन के लिए दुश्मन पैदा करती हैं मतलब लोगों के मन में इस तरह से गलत फेमिया वो फैलाती है कि जो उससे प्यार मिलना चाहिए जो उससे सम्मान मिलना चाहिए वो तो नहीं मिलता लेकिन बदले में उल्टा जो है नुकसान करने वाले लोग ही डिवान फेमिनन के लाइफ में आ जाते है डिवान फेमिनन का लग सकता है बट डिवान फिमिनन को हर वो तकलीफ फिजिकल मेंटल स्लो पॉइजन देना यह किसी भी लेवल तक जाएगी और आप देखोगे कि लोग इसका साथ देंगे क्योंकि यह सबकॉंशिस माइंड को इस तरह से टेक ओवर कर लेती है यह किसी को भी नहीं छोड़ती तब इनको पावर्स ऐसी होती है दोस्तों मैंने अपनी मदर को जो है अपनी स्टेफ मदर है इसलिए मैं ऐसा कह रही है ऐसा नहीं बट मैंने गोड डेमन के रूप में देखा वेकनिंग से एक दिर साल पहले मैंने इनको गोड डेमन के रूप में देखा मतलब राक्षिस क की रूप में देखा जिसका चेहरा जो है बकरे की तरह है उस समय मुझे यह समझ में ही नहीं आया मैं बहुत कंफ्यूज होगी कि यह क्या चीज़ है बट अवेकनिंग के बार मुझे पता चला कि मैं एक स्टासीड हूं और निगेटिव स्टासीड भी होते हैं वो भी ट्वि में डिवानफ़मस्टान के लाइव में और स्ट्रगल इसलिए होता है क्योंकि अलक्षमी जो डिवान्फ़मस्टान लक्षमी का रूप होते हैं उसी कहले अलक्षमी भी प्रवेश कर जाती है डिवानाे बनान के एंटरजी को सक्क करने के खाने Cute कि यही रीजन है कि DF को अपनी लाइफ में भयंकर स्ट्रगल देखना पड़ता है आप देखोगे सबसे जाके रूट का रिजन यही निकलता है कि मा से ही उन्हें सारी negativity आ रही है मा ही जो है उनकी लाइफ को खतम कर रही है मा ही उनके स्ट्रगल को बढ़ा रही है मां ही उनके जो है विवाहिक जीवन को नश्ड कर रही है मां ही बच्पन को खतम कर रही है